हेलो गाइस, तो कैसे हो आप लोग। तो गाइस, क्या आप 15,000 रुपये के अंदर में 5G phone लेना चाहते हो अपने पापा मम्मी या खुद के लिए? तो आप बिल्कुल सही जगह आए हो। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं ऐसे 5 बेस्ट 5G smartphone जो कि अंडर 15,000 में आराम से बिना किसी झिझक के ले सकते हो। पर उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करने ना भूलिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो नंबर 5 में है realme 9 5G। तो इस फोन में डायमेंसिटी 810 की 5G processor दिया गया है जो कि 6GB RAM और 128GB storage के साथ आती है। साथ ही 6.5 इंच की फुल HD plus display दिया गया है जो कि अप टू 90 Hz refresh rate को भी सपोर्ट करती है। और इस फोन में 48 मेगापिक्सल की AI triple camera दिया गया है और 5000 mAh की बैटरी है जो कि 18 वाट फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करती है। और इसकी प्राइस 14,999 रुपीज़ रखा गया है। और इन्हीं सारी फीचर्स और स्पेसिफिकेशन के कारण realme 9 5G एक अच्छा ऑप्शन निकल कर आती है अंडर 15,000 रुपीज़। तो आगे नंबर 4 पे है iQOO की iqoo Z6। तो इसकी प्राइस 13,999 रुपीज़ रखा गया है और प्राइस के हिसाब से इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है क्योंकि इसमें स्नैपड्रैगन की 695 चिपसेट लगाया गया है जो कि 4GB RAM और 128GB storage के साथ आती है। साथ ही 6.58 इंच की full HD plus IPS display panel दिया गया है जो कि 120 Hz refresh rate को भी सपोर्ट करती है। और इस फोन में आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलेगा जिसमें 50 मेगापिक्सल की मेन सेंसर और 2 मेगापिक्सल की मैक्रो और 2 मेगापिक्सल की डेप्थ सेंसर दिया गया है। और सामने की तरफ 16 मेगापिक्सल की फ्रंट कैमरा दिया गया है। और साथ ही 5000 mAh की बड़ी बैटरी भी दिया गया है जो कि 18 वाट तक की फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करती है। तो स्नैपड्रैगन 695 और 120 Hz refresh rate की डिस्प्ले इस फोन को 15,000 के अंदर एक बेस्ट फोन बनाती है। तो आगे नंबर 3 पे है poco M4 Pro 5G। इस फोन में आपको 6.43 इंच की फुल HD plus display दिया जाएगा जो कि 90 Hz refresh rate को भी सपोर्ट करेगी। और परफॉर्मेंस के लिए इसमें MediaTek Dimensity 810 की प्रोसेसर दिया गया है। और इस फोन में हमें डुअल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें 50 मेगापिक्सल की मेन सेंसर और 8 मेगापिक्सल की अल्ट्रा वाइड एंगल सेंसर दिया गया है। और बैटरी की बात करें तो 5000 mAh की बैटरी दिया गया है जो कि 33 वाट तक की फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करती है। और इसकी प्राइस 14,000 रुपीज के अराउंड है। मैंने सभी फोन की बाय लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, अगर आपको परचेस करना है तो आप वहां से परचेस कर सकते हो। और ये भी हो सकता है कि जब आप ये वीडियो देखो तो जो भी फोन मैंने बताया है उस फोन की प्राइस ऊपर नीचे हो गई होगी, तो आप इस लिंक से देख सकते हो कि उनकी प्राइस अभी कितनी चल रही है। तो आगे बढ़ते हैं। तो आगे नंबर 2 पे है moto G51 5G। अगर आपको बड़ी डिस्प्ले और बड़ी बैटरी चाहिए तो आप इस फ़ोन को ज़रूर कंसिडर करिएगा क्योंकि इसमें 6.8 इंच की IPS display दिया गया है और 5000 mAh की बैटरी जो कि 20 वाट तक की फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करती है। और साथ ही स्नैपड्रैगन की 480 प्लस 5G processor भी दिया गया है। और इस फोन में 50 मेगापिक्सल की मेन कैमरा के साथ 8 मेगापिक्सल की अल्ट्रा वाइड सेंसर और 2 मेगापिक्सल के मैक्रो सेंसर दिया गया है और सामने की तरफ 16 मेगापिक्सल की सेल्फी कैमरा दिया गया है और इसके प्राइस 13,999 रुपीस रखा गया है। तो फाइनली अब नंबर 1 पे है vivo T1 5G, जो कि one of the best budget smartphone है, जो कि गेमिंग पे फोकस्ड किया गया है। इस पे 4 GB RAM plus 128 GB storage के साथ स्नैपड्रैगन की 695 की पावरफुल चिपसेट लगाया गया है और साथ ही 5000 mAh की बैटरी दिया गया है, जो कि 18 वाट तक की फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करती है। और इसमें 6.58 इंच की IPS display दिया गया है, जो कि 120 Hz refresh rate के साथ आती है, जो कि इस प्राइस रेंज में कमाल का वैल्यू प्रोवाइड करती है। और साथ ही 50 मेगापिक्सल की मेन कैमरा के साथ 2 मेगापिक्सल के मैक्रो और 2 मेगापिक्सल की डेप्थ सेंसर दिया गया है और इसकी प्राइस रखा गया है बस 14,999 रुपीस।
तो ये थी हमारी लिस्ट की 5 बेस्ट स्मार्टफोन जो कि 15,000 रुपीज़ के अंदर आती है। कैसी लगी आपको वीडियो और कौन सा फ़ोन आपको ज़्यादा पसंद आया नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही वीडियो को लाइक और ऐसे ही मोबाइल फ़ोन रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं एक और न्यू फ्रेश वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।